ਮਾਰਦਾ ਕਿਸੇ ਲੰਡੂ ਨਾਲ ਕੰਪੇਅਰ ਨਾ ਕਰੀ। ਸਿਆ ਜੱਟ ਇੱਥੇ ਇੱਕੋ ਮਿੱਠੀਏ ਉਂਝ ਗੱਲੀ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਮੈਨੂੰ ਥੀਫ ਆਖਦੀ ਨੀ ਤੇਰੇ ਹੁੱਡ ਤੇ। ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਮੈਨੂੰ ਥੀਫ ਆਖਦੀ।
सो बेसिकली आज का हमारा व्लॉग ना तो डेली व्लॉग है, ना ही बाहर की मैं कोई जगह का एक्सप्लोर एंड ना ही ये मैं क्यू एंड ए सीरीज़ है, ना ही दिल की बात है। ये कुछ हट के है, कुछ अलग सा कन वो है, अलग सा अलग सा कंटेंट है जो कि आपको अच्छा लगेगा। एंड एक बात और बोल दूँ, ये जो मैं ये जो कंटेंट है किसी को हर्ट करने के लिए नहीं है, सबकी अपनी अपनी पर्टिकुलर चॉइस है, सबके अपना अलग अलग पर्टिकुलर पसंद है। सो, आज की वीडियो बेसिकली है Sidhu Moose Wala. सुना होगा आपने Sidhu Moose Wala जिनकी twenty eight so hello friends, ये सब लोग Sharry back again and आप देख सकते हो। एंड I hope कि आप सब बढ़िया बिंदा झकास होंगे, मैं भी बढ़िया बिंदा झकास हूँ। सो बेसिकली आज का हमारा व्लॉग ना तो डेली व्लॉग है, ना ही बाहर की मैं कोई जगह का एक्सप्लोर एंड ना ही ये मैं क्यू एंड ए सीरीज़ है, ना ही दिल की बात है। ये कुछ हट के है, कुछ अलग सा कन वो है, अलग सा अलग सा कंटेंट है जो कि आपको अच्छा लगेगा। एंड एक बात और बोल दूँ, ये जो मैं ये जो कंटेंट है किसी को हर्ट करने के लिए नहीं है, सबकी अपनी अपनी पर्टिकुलर चॉइस है, सबके अपना अलग अलग पर्टिकुलर पसंद है। सो, आज की वीडियो बेसिकली है Sidhu Moose Wala. सुना होगा आपने Sidhu Moose Wala जिनकी 28 मई को अब गोली मार के हत्या कर दी गई है। एंड uh, बाकी आज की वीडियो का कंटेंट है Sidhu Moose Wala के बारे में फोर्टीन चौदह ऐसी बातें जो कि आप लोगों को पता होनी चाहिए या आप लोगों को शायद पता नहीं होगी। तो चौदह ऐसी बातें जो कि Sidhu Moose Wala के बारे में है। तो बाकी आज मैं आपको उनके बारे में बताऊंगा। एंड सबसे पहले तो आ, मैं चाहता हूँ कि मेरी इस वीडियो में, क्योंकि ये तो वीडियो व्लॉग सा लंबा ना खिंच जाए, हम खाली दस सेकंड के लिए थोड़ा सा शांत बैठेंगे ताकि उनकी आत्मा को शांति मिले। So thank you so much all guys for keep silent and बिल्कुल उनकी आत्मा को शांति मिलेगी एंड उनकी फैमिली को भी एक सपोर्ट मिले मेंटली एंड जो भी सपोर्ट चाहिए सब सपोर्ट मिले उन्हें भी। एंड बाकी अब हम आएंगे आज के टॉपिक में। सो, आज का टॉपिक है Sidhu Moose Wala के Sidhu Moose Wala के बारे में चौदह ऐसी बातें जो कि हमें पता होनी चाहिए। एंड सबसे पहले तो मैं ये बोलूँगा Sidhu Moose Wala के बारे में, द लेजेंड नेवर डाई। एक लेजेंड कभी मरता नहीं है, क्योंकि वो एक छाप छोड़ के गया, वो एक लेजेंड बन बन के गया है जो कि अट्ठाईस साल अट्ठाईस या उनतीस साल में उसने वो अचीव कर लिया जो कि ये हम मतलब फुल लाइफ अचीव कर नहीं पाते, उसने अट्ठाईस उनतीस साल में अचीव करके गया है दुनिया से। तो बहुत बड़ी बात है, वो एक छाप छोड़ के गया है। तो the legend never never die. वो ज, वो अगर गया है तो सबके दिलों में अपनी एक छाप छोड़ के गया है, तो कभी मरेगा नहीं लोगों के दिलों से। तो जाते हैं आज की चौदह ऐसी बातों में जो कि हमें पता होनी चाहिए सिद्धू मूसेवाला के बारे में। तो सबसे पहली बात यह है, सिद्धू मूसेवाला, उसका रियल नेम है शुभदीप सिंह सिद्धू। सिद्धू मूसेवाला का रियल नेम है शुभदीप सिंह सिद्धू। जैसे तो मैंने लिखा डायरी में, एक ही पॉइंट लिखा मैंने, चौदह पॉइंट। तो ये हो गया पहला पॉइंट। सिद्धू मूसेवाला का रियल नेम है सुखदीप सिंह सिद्धू। एंड सेकेंडरी है उसका बर्थडे। सिद्धू मूसेवाला का बर्थडे आता था ग्यारह जून। एंड एंड सिद्धू मूसेवाला का बोर्न होता है नाइनटीन नाइन्टी थ्री में। एंड डेथ हुई थी ट्वेंटी नाइन मई को दो हज़ार बाईस में। एंड सिद्धू मूसेवाला का एक पोजीशन क्या थी ये हमारी इंडस्ट्री में, तो वो तो था rapper, singer, song writer, actor and associated with Punjabi music and Punjabi cinema. Okay, next point. And वो वो बिलोंग करता था इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी को, जो कि वो सिंगर बनने के बाद जिसका हाई रेपुटेशन हो गई थी, उसने नेशनल कांग्रेस पार्टी ज्वाइन कर ली थी, इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी। सो अगला पॉइंट है, उसने अपना करियर स्टार्ट किया था एज अ सॉन्ग राइटर, जो कि उसका गाना उसने लिखा था लाइसेंस बाय निंजा। तो उसने पहला उसने गाना लिखा था लाइसेंस, जो कि था जो कि था बाय निंजा। एंड उसने एंड अपनी सिंगिंग सिंगिंग की करियर की शुरुआत की थी उसने डुएट सॉन्ग के साथ, जो कि था G wagon. G wagon song, G wagon song आपका बहुत फेमस होता है जी वैगन सॉन्ग। उसमें उसने अपने सॉन्ग की शुरुआत की थी जी वैगन सॉन्ग से। एंड जो उसने अपना स्टार्टिंग की शुरुआत की थी एज सॉन्ग राइटर, वो था लाइसेंस सॉन्ग। उसके बाद आया था सिंगिंग करियर में, जो उसने अपना पहला गाना गाया था वो था डुएट सॉन्ग, जिसका नाम था जी वैगन। एंड अगला पॉइंट, उसके पास टोटल उसकी डेथ के टाइम मतलब उनतीस साल की उम्र में तीन सौ करोड़ की टोटल वो अपनी जायदाद या संपत्ति छोड़ के गया था। मतलब ट्वेंटी नाइन एज तक, ट्वेंटी या ट्वेंटी नाइन एज तक जो भी है, वो अपनी तीन सौ करोड़ की अपनी अपनी पूरी टोटल मिला के प्रॉपर्टी टाइप जो भी उसके पास था पैसा छोड़ के गया था। एंड जो कॉलेज से वो पढ़ा था उस कॉलेज का नाम था हम्बर कॉलेज। जिस कॉलेज से सिद्धू मूसेवाला पढ़ के पास आउट हुआ था उस कॉलेज का नाम था हम्बर कॉलेज। एंड उसने टोटल उसने अपनी डेथ तक पाँच हज़ार नौ सौ ग्यारह गाने रिकॉर्ड करे थे। उसने अपनी टोटल डेथ तक पाँच हज़ार नौ सौ ग्यारह गाने रिकॉर्ड करे थे।
और वो अब गन कल्चर को वो ज़्यादा प्रमोट करता था, उसके पास गनों की बहुत अच्छी कलेक्शन थी। उससे एक्चुअली गनों का बहुत शौक था, वो उस कल्चर को पंजाब में प्रमोट करता था, गन कल्चर को। उसके पास हर टाइप की गन की कलेक्शन थी। एंड नेक्स्ट पॉइंट है 2022 में उसकी डेथ तक उसके ऊपर चार क्रिमिनल केस चल चल रहे थे। अभी तो है नहीं तो अभी है नहीं बोलेंगे, इसलिए उसकी डेथ तक उसके ऊपर चार केस चल रहे थे। अब वो भी वो थे, अब क्रिमिनल केसेस मतलब उसके ऊपर चार चल थे क्रिमिनल केसेस चल रहे थे Sidhu Moose Wala के ऊपर। एंड उसका एक ऐसा गाना था जो कि top five in global YouTube music chart, global music global YouTube music chart में Sidhu Moose Wala का टॉप फाइव में गाना आता था। Sidhu Moose Wala का गाना आता था जिसका नाम था बम्बिया बोले, बम्बिया बोले, ठीक है। एक गाना था शावानी बम्बिहा बोले, ऐसा गाना था और जो उसका गाना टॉप फाइव में आता था ग्लोबल यूट्यूब म्यूजिक चार्ट में। एंड अब चलते हैं Sidhu Moose Wala के कुछ फेमस सॉन्ग में जो कि उसके गाने बहुत फेमस हुए थे। एंड पहले गाने का नाम ही था फेमस, पहले गाना था फेमस नाम से जो उसका गाना फेमस हुआ था। सो दूसरा गाना था सो हाई, सो हाई भी गाना उसका बहुत अच्छा गाना था। एंड ऐसे ही उसके 295, same beef, Tochan and the last ride, ये कुछ गाने थे जो कि फेमस हुए थे। मैं फिर से आपको रिपीट कर दूँ, famous, so high, 295, same beef, Tochan, the last ride, ये थे कुछ ऐसे फेमस गाने जो कि Sidhu Moose Wala के बहुत फेमस गाने हुए थे। एंड सिद्धू मूसा की Sidhu Moose Wala की फैमिली के बारे में अगर मैं बताऊं तो Sidhu Moose Wala एक अकेला बेटा था उनकी फैमिली में, मतलब वो पापा मम्मी का इकलौता बेटा था। एंड उसके पापा का नाम था बलकौर सिंह, पापा का नाम था बलकौर सिंह, मम्मी का नाम है, मम्मी का नाम, पापा का नाम, सॉरी, पापा का नाम है बलकौर सिंह, मम्मी का नाम है चरण कौर। तो एंड ये लास्ट डिटेल है कि आफ्टर 2022 इलेक्शन सिद्धू, Sidhu Moose Wala उसकी फैमिली Sidhu Moose Wala की अब शादी की प्लानिंग कर रहे थे। ये 2022 के इलेक्शन के बाद जो होना था उसके बाद वो लोग Sidhu Moose Wala की शादी करने वाले थे। लेकिन क्या करते हैं, भगवान का जब जो टाइम दिया भगवान ने दुनिया में तो भगवान खुद ही बुला लेते हैं। तो बेचारे की शादी की प्लानिंग हो रही थी, लेकिन उनसे पहले किसी ने उन्हें गोली मार के मार दिया। एंड ये थी कुछ बातें एंड जो कि हमें पता होनी चाहिए है। एंड एक बात और है जो कि मैंने डायरी में लिखी नहीं है, वो है Sidhu Moose Wala को अब तीस गोली मार के उनकी डेथ मतलब उसे मारा था Sidhu Moose Wala को। तो ये थी कुछ बातें Sidhu Moose Wala की। मैं होप करता हूँ कि आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो keep supporting me, keep loving me. And बाकी ये मैं, मैंने पहले ही बोला है बात की, ये मैं ये इसलिए नहीं बोला क्योंकि मुझे Sidhu Moose Wala पसंद है। चलो वो अलग बात है, पसंद है, लेकिन जिन बंदों को पसंद नहीं है, पसंद पसंद है, पसंद नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है पर्टिकुलर। लेकिन मैंने वीडियो इसलिए बनाई है क्योंकि हमें हमें कुछ लोगों के बारे में कुछ बातें पता होनी चाहिए जो मैंने आज आपसे शेयर करी। तो ये थी कुछ ऐसी बातें Sidhu Moose Wala के बारे में, चौदह बातें जो हमें पता होनी चाहिए। सो मैं कहता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, अच्छी तो keep supporting me, keep loving me. Video को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना फ्रेंड्स के साथ। कल मिलते हैं ऐसे बढ़िया से व्लॉग के साथ। सो फ्रेंड्स लास्ट के साथ करके को एंड करेंगे। सो कल मिलते हैं चलते चलते विद ग्रेट हाई फाई।